हाई गाईज वेल्कम बेक्ट टू चैनल थोड़ा सा मतलब एक छोटा सा ड्राइव लूंगा तो यह मतलब छोटा सा एक व्लोग है तो बहुत दिन से कुछ मतलब वीडियो मैं नहीं दे पा रहा हूं तो इसके लिए सोचा एक छोटा सा व्लोग ही दे दू अभी मतलब नहीं यह सोट्व पर तरफ जा रहा हूं और मैं इको पर चल रहा हूं तर गियार 13 का वारेज दे रहा है मतलब यह दिखाड़ा थार्टीन का थार्टीन से कम ही होगा तो यहीं बात है और यह मेरा जो डेश क्याम है ना इधर एक मतलब जॉल डिटेक्शन करके फीचर है मतलब फ थोड़ा सा गारी कपता है तो इसके लिए यह चीज बाइडीफॉल्ल दिया है यह तो मैं आफ नहीं कर पा हूं यह जो साउंड है यह थोड़ा सा इरिटेट करेगा अगार मतलब आप अकेला गारी चल रहे हो तो साइलेनली गारी चल रहे हो तो उस टाइम पर नहीं तो कोई आप रुका था बड़ देखो रहा थोड़ा सा टायर में आइटिंग अवा कम है या टायर कामचर हो गया तुछ समझ नहीं आ रहा है तेखो एक्चुली सोचा था मतलब तायर में यह पेशर कम आप पर कम नहीं थेखो थोड़ा सा हो सकता है एक दू-पी एसाई कम हो गया बट उतना कम नहीं है मतलब compare to इन तीनों टायर से उन टायर में थोड़ा सा धगड़ा है देखके यह कम है सो मालूम नहीं तो रोड साइट सॉब से तो मैं नहीं यह टालूंगा डायरिक जाके पंप में नाइट्रोजन जो यह होता है वही डाल के दिखूंगा तो गाइज आभी मैं नेश्टू पे हूँ और सामने अभी जो हाईयोई मीर्थी आए वह आएगा एक दो किलो मीटर में क्यूंकि उसका बोट देखा मैंने तो मतलब इतना दीन बाद मैंने गारी लेके नितला हूँ तो अल्मोस्ट टाइम भी हो गया दो पंदरा दो पैर को और मैंने लांज मी नहीं किया था तो कि क्या होता है बठा एज अफ नौ गारी चलने में मतलब एक अलगी माजा आ रहा है अकेला हूँ म्यूजिक हलका सा साउंड में एक अलग माजा आ रहा है देखो कि हाईवय मीर्थी में प्रॉस कर रहा हूँ यही बात है चलो और आभ अभी एमाइडी पे सो होड़ा है 18.7 बट मुझको तो मालूम आ है 18 नहीं दे रहा है गारी उससे कम ही दे रहा है बट हाँ और मेरा स्पीड है लगभग 60 से 18.90 के असबस मैक्स तो मैक्स 100 जा रहा है क्यों फे मैं इको मोट पे चल रहा हूँ गारी तो यही बात है चल दो आभी फोड़ा आए तो इस के लिए उधर भी जो है रास्ता में यह जो योलो यो बॉल्डर देलगे यज इन भी काम चल लगा ना है कि सुभा और राथ कर टाईम पर जो एनिस्ट है इदर थोड़ा सबराश है तो में अलूम अर्थ नहीं है तो मन्मत बहुत दिन बाद और लब अलग ही एक मौज़ा आ रहा है और मैंने एक्चुलिस हो जा था एने इस्टू पे कहीं पर जाके रूखेंग रूखे एक दो सौर्स या कुछ वीडियो मैं मतलब बनाऊंगा बट अब इतना दिन बात गारी मैं लब चालने को मिला मुझको तो यह सब करने का कुछ म कडekkारी नहीं चलाया जालाएं हूं अगर लोत लोग या सथ अधकी शलunt बट्ठाव एक अधक मौत है तो आगे थे इस बदनाओ टाइमपे मैं पॉंचता हूं यहां हो सके तो मैं सोपतिगर भी तच कर दो चटून ब curry मैं इस लेका दाग तो शलून कर अब बुर रिए ऑपने औरी में बुरे कर दो ने हले जो एंब अबल ये जो कोज बुब बुल आजश लिए जो एंद बुब इंग आज़ थाल लुब शों गव वो उड़ाँ बार चिल्ण इसाइ और बार्पल एक नहीं चला हुआ है थोड़ा सा उइंडो पेरा जो है डाउन है क्योंकि सर्दी का टाइम है उतना ज्यादा गर्मी भी नहीं है और दो पहर हुआ तो एक चली जरुरत है तो वीदाउट एक पे यह माईलेज दिखा रहा है 18.7 अगर इस ही चलाओंगा तो इससे भी काउं दिखाएगा क्योंकि मेरा लगवागी 3200 अभी मेरा स्पीड है तो इसके लिए कि गाई देखो हिंदुस्तान होटेल भी आ गाया विंदुस्तान होटेल भी प्रॉस कर लिया अभी दोतेईस बाज रहा है शायत मैंने जो बोड़ा बिगमपूर से इनेश्यू पे उठा था एक पचस के आस-पास माल बादा कंटा भी नहीं हुआ हुआ हिंदुस्तान युक्ष होगा तो इसको पहले चलता हूं चलता हूं टू वर्स सर्थिखर के लिए तो चलो हुआ वह सो मैंने पालसी ट्ोल पे आ गया हूं ठीक है है चलो अभी यहां पर फास्टेक से काटेगा दो टोल है यह मालूम नहीं कितना क्या टोल काटे ता है लगभग मुझको लगदा है सेवेंटी फाइब क्या सपस काटेगा चलो यहां से सोकती का और दस किलो मीटर होगा ज्यादा से ज्यादा हो गया काट गया कुछ देर में यह जो है यह जीटी रोड जो है आमारा ओ जीटी रोड यहां पर राके जो एनेस्टू से कनेक्ट होता है तो इसका यह फ्लाइओवर है तो इदर आइटिंक दिखाएगा देखो बर्दोमान और इंपिलिट दिखने रहा है बर्दोमान 22 किलो मीटर्स और मेमारी जो है 6 किलो मीटर्स है सामने अट शोक्तिगर यहां से चार पंच्छा किलो मीटर के आस्पास होगा कि आगा टाइम होता तो मैं बर्दमन भी चला जाता जो 108 मंदिर है बड़ उतना टाइम भी शायद नहीं होगा अल्मोस्ट 244 बाच गया शोक्तिगर में एक जागा रूपके एक थोड़ा सा कुछ मीदाना लेके पैस कर दूँगा इसमें भी अल्मोस्ट इन बाच जाएगा सो या सो मैंने सोक्तिगर पहुंच गया देखो सामने से जाकी यूटन लेके एक लैंग्चा महोल करके कुछ होगा जहां से मैं अकसर खरितता हूं सो वहीं से ही कुछ मीदाना अगरा ले ल पास होता है तो सामने यूटन है यूटन ले लूंगा यहां से चलो अच्छा सा एक क्रीप हुआ है और आभी फूइल भी दो बार हो गया देखो चलो यूटन लेके उसके बाद चलता हूं देखो मेरा गारी में देखो आभी 145 इस्टें स्ट्रीम्टी दिख़ए उसके ब यहां से भी जो है सीरामपूर नियली 75 किलो मेटर के आसपास होगा तो इसली मैं पहुंच तो जाओं गाई और यह जो डिस्टेंस ट्रीम्टी दिखाता है उसके बाद भी मतलब गारी चलता है तब 15-20 किलो मेटर मतलब एक लिटर उसके बाद भी तेल रहता है तो आभी के यही मैं दिखाने रहा हूं मतलब डिस्टेंस ट्रीम्टी 145 है उसके बावाजुद्धी जो है जल गया पांच में मालूम नहीं जो कितना रिजेव जो फुएल का बाद है और 145 मतलब 150 से यह स्टार्ट हो गया था बट उसने पे मैं वीडियो मैं बना नहीं पाया था यह था लेंग्चे बाजार जहां पर मैंने आया था कुछ सीता वोग जो है और लेंग्चे पा गड़ लिया तो अभी मैं जाओंगा अभी टाइम हो के अल्मोस्त तीन बाजे बुला था तो यह और अभी जाने के ताइम में कुछ वीडियो मालब नहीं करूंगा क्यूंकि शीरंपूर नियाली 70-80 km होगा और अब ही सारे तीन बाज रहा है तो मालूम नहीं कितना टाइम लागेगा यहां पर यहां से शीरंपूर जाने के लिए अगर हाईयोए पे कुछ ट्रासिक नहीं मिलेगा तो एक घंट एक आसपास पहुंच जाओंगा तो शीरंपूर जाकर स्वेल अब करूंगा तो गाइस एक चीज के लिए रुक नहीं पड़ा यह देखो ओड़ो पे अभी मतलब डॉबल फोड हो गया एक मैजिकल लंबर इवकल से आज हुआ डिसेंबर माहिने में 22 डिसेंबर 22 डिसेंबर एक्च्वाली तो लगभग आट माहिने में मैंनलब म चलाया तो गाइस अल्मोस्ट मैं सिरंपूर आ गाया हूं अभी देखो चार चलीज बाज रहा है तो और फूएल भी एक बार हो गया तो तो लाइट जली रहा था सुक्तिगर से तो मलब एक घंट दस मिनिट में मैं पहुंच गया सिरंपूर अल्मोस्ट किलोमीटर रस्ता तो इधर मैं फूएल अप करके रस हो जाएगा तो अल्मोस्ट एक थांटा दस मिनिट लागा सिरंपूर आने में सौंख्योप्तिगर रास्ता एक्दम मंदब उतना ट्राफिक नहीं था क्योंकि दो प्रे का टाइम था ना इसके लिए कैसी पर आठक पर आठक ये क्ष्परर राईट शियुट बच्च पर शेख प्रे राइब कर सक्ट बात भी स्विड़ार्ग्ट जब शूरल एक्रीज़ के दिवड़ क्योंकि डाम इस तो एक्ट तिक विड़्यें राओग्टें कि तोंकि कि अपर दोंकि अप्टूर